छान्दोग्योपनिषद्, तृतीय अध्याय, प्रथम खंड। आदित्य की मधुरूप में कल्पना। ओम, यह आदित्य निश्चय ही देवताओं का मधु है। द्युलोक ही उसका तिरछा बाँस है, जिस पर कि वह लटका हुआ है, अंतरिक्ष छाता है और किरणें उसमें रहने वाले मक्खियों के बच्चे हैं। उस आदित्य की जो पूर्व दिशा की किरणें हैं, वे ही इस अंतरिक्ष रूप छत्ते के पूर्व दिशावर्ती छिद्र हैं। ऋक ही मधुकर है, ऋग्वेद ही पुण्य है, वे सोम आदि अमृत ही जल हैं। उन इन ऋक रूप मधुकरों ने ही इस ऋग्वेद का अभिताप किया। उस अभितप्त ऋग्वेद से यश, तेज, इंद्रिय, वीर्य और अन्य स्वरूप रस उत्पन्न हुआ। वह यश आदि रस विशेष रूप से गया। उसने जाकर आदित्य के पूर्व भाग में आश्रय लिया। यह जो आदित्य का लाल रूप है, वही यह रस है। छान्दोग्योपनिषद्, द्वितीय खंड। आदित्य की दक्षिणा स्थित किरणों में मधु नाड़ी दृष्टि तथा इसकी जो दक्षिण दिशा की किरणें हैं, वे ही इसकी दक्षिण दिशावर्तनी मधु नाड़ियाँ हैं। यजुश्रुतियाँ ही मधुकर है, यजुर्वेद ही पुष्प हैं, तथा वह सोम आदि रूप अमृत ही जल है। उन इन यजुश्रुतियों ने इन यजुर्वेद का अभिताप किया। उस अभितप्त यजुर्वेद से यश, तेज, इंद्रिय, वीर्य और अन्य स्वरूप रस उत्पन्न हुआ। उस रस ने विशेष रूप से गमन किया और आदित्य के दक्षिण भाग में आश्रय लिया। यह जो आदित्य का शुक्ल रूप है, वह यही है। छान्दोग्योपनिषद्, तृतीय खंड। पश्चिम ओर की किरणों में मधुनाड़ी दृष्टि तथा ये जो इसकी पश्चिम ओर की रश्मियाँ हैं, वे ही इसकी पश्चिमीय मधुनाड़ियाँ हैं। साम श्रुतियाँ ही मधुकर हैं, सामवेद विहित कर्म ही पुष्प हैं, तथा वह सोम आदि रूप अमृत ही जल है। उन इन साम श्रुतियों ने ही इस सामवेद विहित कर्म का अभिताप किया। उस अभितप्त सामवेद से ही यश, तेज, इंद्रिय, वीर्य और अन्य स्वरूप रस उत्पन्न हुआ। उस रस ने विशेष रूप से गमन किया और आदित्य के पश्चिम भाग में आश्रय लिया। यह जो आदित्य का कृष्ण तेज है, यह वही है।
छान्दोग्य उपनिषद, चतुर्थ खंड, उत्तर दिशा की किरणों में मधु नाड़ी दृष्टि। तथा इसकी जो उत्तर दिशा की किरणें हैं, वे ही इसकी उत्तर दिशा की मधु नाड़ियाँ हैं। अथर्वांगिरस श्रुतियाँ ही मधुकर हैं, इतिहास पुराण ही पुष्प हैं, तथा वह सोम आदि रूप अमृत ही जल है। उन इन अथर्वांगिरस श्रुतियों ने ही इस इतिहास पुराण को अभितप्त किया। उस अभितप्त हुए इतिहास पुराण रूप पुष्प से ही यश, तेज, इंद्रिय, वीर्य और अन्य स्वरूप रस की उत्पत्ति हुई। उस रस ने विशेष रूप से गमन किया और आदित्य के उत्तर भाग में आश्रय लिया। यह जो आदित्य का अत्यंत कृष्ण रूप है, यह वही है। छान्दोग्य उपनिषद, पंचम खंड। ऊर्ध्व रश्मियों में मधुनाड़ी दृष्टि। तथा इसकी जो ऊर्ध्व रश्मियाँ हैं, वे ही इसकी ऊपर की ओर की मधुनाड़ियाँ हैं। गुह्य आदेश ही मधुकर है, प्रणव रूप ब्रह्म ही पुष्प है, तथा वह सोमादि रूप अमृत ही जल है। उन इन गुह्य आदेशों ने ही इस प्रणव संज्ञक ब्रह्म को अभितप्त किया। उस अभितप्त ब्रह्म से ही यश, तेज, इंद्रिय, वीर्य और अन्य स्वरूप रस उत्पन्न हुआ। उस रस ने विशेष रूप से गमन किया और वह आदित्य के ऊर्ध्व भाग में आश्रित हुआ। यह जो आदित्य के मध्य में क्षुब्ध सा होता है, यही वह मधु है। वे ये पूर्वोक्त लोहितादि रूप ही रसों के रूप हैं, वेद ही रस हैं और ये उनके भी रस हैं। वे ही ये अमृतों के अमृत हैं, वेद ही अमृत हैं और ये उनके भी अमृत हैं। छान्दोग्य उपनिषद, षष्ठम खंड। वसुओं के जीवन आधार प्रथम अमृत की उपासना। इनमें जो पहला अमृत है, उससे वसुगण अग्नि प्रधान होकर जीवन धारण करते हैं। देवगण न तो खाते हैं और न पीते ही हैं। वे इस अमृत को देखकर ही तृप्त हो जाते हैं। वे देवगण इस रूप को लक्षित करके ही उदासीन हो जाते हैं और फिर इसी से उत्साहित होते हैं। वह जो इस प्रकार इस अमृत को जानता है, वसुओं में से ही कोई एक होकर अग्नि की ही प्रधानता से इसे देखकर तृप्त हो जाता है। वह इस रूप को लक्ष्य करके ही उदासीन होता है और इस रूप से ही उत्साहित होता है। जितने समय में आदित्य पूर्व दिशा से उदित होता है और पश्चिम दिशा में अस्त होता है, उतनी ही देर वह वसुओं के आधिपत्य और स्वराज्य को प्राप्त होता है।
छान्दोग्योपनिषद्, सप्तम खंड। रुद्रों के जीवन आधार द्वितीय अमृत की उपासना। अब जो दूसरा अमृत है, रुद्रगण इंद्र प्रधान होकर उसके आश्रित जीवन धारण करते हैं। देवगण न तो खाते हैं और न पीते ही हैं। वे इस अमृत को देखकर ही तृप्त हो जाते हैं। वे इस रूप को लक्षित करके ही उदासीन हो जाते हैं और इसी से उद्यमशील होते हैं। वह जो इस प्रकार इस अमृत को जानता है, रुद्रों में से ही कोई एक होकर इंद्र की ही प्रधानता से इस अमृत को ही देखकर तृप्त हो जाता है। वह इस रूप से ही उदासीन हो जाता है और इस रूप से ही उद्यमशील होता है। जितने समय में आदित्य पूर्व से उदय होता है और पश्चिम में अस्त होता है, उससे दुगुने समय में वह दक्षिण से उदित होता है और उत्तर में अस्त हो जाता है। इतने समय पर्यंत वह रुद्रों के ही आधिपत्य एवं स्वराज्य को प्राप्त होता है। छान्दोग्योपनिषद्, अष्टम खंड। आदित्यों के जीवन आधार तृतीय अमृत की उपासना। तदंतर जो तीसरा अमृत है, आदित्य गण वरुण प्रधान होकर उसके आश्रित जीवन धारण करते हैं। देवगण न तो खाते हैं और न पीते हैं, वे इस अमृत को देखकर ही तृप्त हो जाते हैं। वे इस रूप को ही लक्षित करके उदासीन होते हैं और इसी से उद्यमशील हो जाते हैं। वह जो इस अमृत को जानता है, आदित्यों में से ही कोई एक होकर वरुण की ही प्रधानता से इस अमृत को देखकर तृप्त हो जाता है। वह इस रूप से ही उदासीन होता है और इसी से उद्योगी हो जाता है। वह आदित्य जितने समय में दक्षिण से उदित होता और उत्तर में अस्त होता है, उससे दूने समय में पश्चिम से उदित होता और पूर्व में अस्त होता है। इतने समय वह आदित्यों के ही आधिपत्य और स्वराज्य को प्राप्त होता है। छान्दोग्योपनिषद्, नवम खंड। मरुतों के जीवन आधार चतुर्थ अमृत की उपासना। तथा जो चौथा अमृत है, मरुदगण सोम की प्रधानता से उसके आश्रित जीवन धारण करते हैं। देवगण न तो खाते हैं और न पीते हैं, वे इस अमृत को देखकर ही तृप्त हो जाते हैं। वे इस रूप को लक्षित करके ही उदासीन होते हैं और इसी से उद्यमशील हो जाते हैं। वह जो इस अमृत को जानता है, मरुतों में से ही कोई एक होकर सोम की प्रधानता से ही इस अमृत को देखकर तृप्त हो जाता है। वह इस रूप से ही उदासीन होता है और इस रूप से ही उत्साहित होता है।
वह आदित्य जितने समय में पश्चिम से उदित होता और पूर्व में अस्त होता है, उससे दूनी देर में उत्तर से उदित होता और दक्षिण में अस्त होता है। इतने काल वह मरुदगण के ही आधिपत्य और स्वराज्य को प्राप्त होता है। छान्दोग्योपनिषद्, दशम खंड। साध्यों के जीवन आधार पंचम अमृत की उपासना। तथा जो पांचवा अमृत है, साध्यगण ब्रह्मा की प्रधानता से उसके आश्रित जीवन धारण करते हैं। देवगण न तो खाते हैं और न पीते हैं, वे इस अमृत को देखकर ही तृप्त हो जाते हैं। वे इस रूप को लक्षित करके ही उदासीन होते हैं और इसी से उद्यमशील हो जाते हैं। वह जो इस प्रकार इस अमृत को जानता है, साध्य गण में से ही कोई एक होकर ब्रह्मा की ही प्रधानता से इस अमृत को ही देखकर तृप्त हो जाता है। वह इस रूप को लक्ष्य करके ही उदासीन होता है और इस रूप से ही उत्साहित हो जाता है। वह आदित्य जितने समय में उत्तर से उदित होता है और दक्षिण में अस्त होता है, उससे दूने समय तक ऊपर की ओर उदित होता है और नीचे की ओर अस्त होता है। इतने काल तक वह साध्यों के ही आधिपत्य और स्वराज्य को प्राप्त होता है। छान्दोग्योपनिषद्, एकादश खंड, मधु विज्ञान तथा ब्रह्म विज्ञान के अधिकारी। फिर उसके पश्चात वह ऊर्ध्वगत होकर उदित होने पर फिर न तो उदित होगा और न अस्त ही होगा, बल्कि अकेला ही मध्य में स्थित रहेगा। उसके विषय में यह श्लोक है, वहाँ निश्चय ही ऐसा नहीं होता। वहाँ सूर्य का न कभी अस्त होता है और न उदय होता है। हे देवगण, इस सत्य के द्वारा मैं ब्रह्म से विरुद्ध न हूँ। जो इस प्रकार इस ब्रह्म उपनिषद के वेद रहस्य को जानता है, उसके लिए न तो सूर्य का उदय होता है और न अस्त होता है। उसके लिए सर्वदा दिन ही रहता है। वह यह मधुज्ञान ब्रह्मा ने प्रजापति से कहा था। प्रजापति ने मनु को सुनाया और मनु ने प्रजावर्ग के प्रति कहा। तथा यह ब्रह्म विज्ञान अपने ज्येष्ठ पुत्र अरुण नंदन उद्दालक को उसके पिता ने सुनाया था। अतः इस ब्रह्म विज्ञान का पिता अपने ज्येष्ठ पुत्र को अथवा सुयोग्य शिष्य को उपदेश करे, किसी दूसरे को नहीं बतलावे। यद्यपि इस आचार्य को यह समुद्र परिवेष्टित और धन से परिपूर्ण सारी पृथ्वी दे तो भी किसी दूसरे को इस विद्या का उपदेश न करे, क्योंकि उससे यही अधिकतर फल देने वाला है, यही अधिकतर फल देने वाला है।
छान्दोग्योपनिषद्, द्वादश खंड, गायत्री की सर्वरूपता। गायत्री ही ये सब भूत प्राणी वर्ग हैं। जो कुछ भी ये स्थावर जंगम प्राणी हैं, वे गायत्री ही हैं। वाक ही गायत्री है और वाक ही ये सब प्राणी हैं, क्योंकि यही गायत्री उनका नाम उच्चारण करती और उनकी भय आदि से रक्षा करती है। जो वह गायत्री है, वह यही है, जो कि यह पृथ्वी है, क्योंकि इसी में ये सब भूत स्थित हैं और इसी का वे कभी अतिक्रमण नहीं करते। जो भी यह पृथ्वी है, वह यही है, जो कि इस पुरुष में शरीर है, क्योंकि इसी में ये प्राण स्थित हैं और इसी को वे कभी नहीं छोड़ते। जो भी इस पुरुष में शरीर है, वह यही है, जो कि इस अंतः पुरुष में हृदय है, क्योंकि इसी में ये प्राण प्रतिष्ठित हैं और इसी का अतिक्रमण नहीं करते। वह यह गायत्री चार चरणों वाली और छह प्रकार की है। वह यह मंत्रों द्वारा प्रकाशित किया गया है। ऊपर जो कुछ कहा गया है, उतनी ही इसकी महिमा है, तथा निर्विकार पुरुष इससे भी उत्कृष्ट है। संपूर्ण भूत इसका एक पाद है और इसका त्रिपाद अमृत प्रकाशमय स्व आत्मा में स्थित है। जो भी वह त्रिपाद अमृत रूप ब्रह्म है, वह यही है, जो कि यह पुरुष से बाहर आकाश है, और जो भी यह पुरुष से बाहर आकाश है, वह यही है, जो कि यह पुरुष के भीतर आकाश है, तथा जो भी यह पुरुष के भीतर आकाश है, वह यही है, जो कि हृदय के अंतर्गत आकाश है। वह यह हृदयाकाश पूर्ण और कहीं भी प्रवृत्त न होने वाला है। जो पुरुष ऐसा जानता है, वह पूर्ण और कहीं प्रवृत्त न होने वाली संपत्ति प्राप्त करता है। छान्दोग्योपनिषद्, त्रयोदश खंड, पंच प्राणों की उपासना। उस इस प्रसिद्ध हृदय के पाँच देह सूपी हैं। इसका जो पूर्व दिशावर्ती सूपी अर्थात छिद्र है, वह प्राण है, वह चक्षु है, वह आदित्य है, वही यह तेज और अन्याद्य है। इस प्रकार उपासना करे। जो इस प्रकार जानता है, अर्थात इस प्रकार इनकी उपासना करता है, वह तेजस्वी और अन्न का भोक्ता होता है। तथा इसका जो दक्षिण छिद्र है, वह व्यान है, वह स्रोत है, वह चंद्रमा है और वही यह श्री एवं यश है। इस प्रकार उसकी उपासना करे।
जो ऐसा जानता है, वह श्रीमान और यशस्वी होता है। तथा इसका जो पश्चिम छिद्र है, वह अपान है, वह वाक है, वह अग्नि है, और वही यह ब्रह्म तेज एवं अन्याद्य है। इस प्रकार उसकी उपासना करे। जो ऐसा जानता है, वह ब्रह्म तेजस्वी और अन्न का भोक्ता होता है। तथा इसका जो उत्तरी छिद्र है, वह समान है, वह मन है, वह मेघ है, और वही यह कीर्ति और व्युष्टि देह का लावण्य है। इस प्रकार उसकी उपासना करे। जो इस प्रकार जानता है, वह कीर्तिमान और कांतिमान होता है। तथा इसका जो ऊर्ध्व छिद्र है, वह उदान है, वह वायु है, वह आकाश है, और वही यह ओज और तेज है। इस प्रकार उसकी उपासना करे। जो इस प्रकार जानता है, वह ओजस्वी और तेजस्वी होता है। वे ये पाँच ब्रह्म पुरुष स्वर्ग लोक के द्वारपाल हैं। वह जो कोई भी स्वर्ग लोक के द्वारपाल इन पाँच ब्रह्म पुरुषों को जानता है, उसके कुल में वीर उत्पन्न होता है। जो इस प्रकार स्वर्ग लोक के द्वारपाल इन पाँच पुरुषों को जानता है, वह स्वर्ग लोक को प्राप्त होता है। तथा इस द्युलोक से परे जो परम ज्योति विश्व के पृष्ठ पर, यानी सबके ऊपर, जिससे उत्तम कोई दूसरा लोक नहीं है, ऐसे उत्तम लोकों में प्रकाशित हो रही है, वह निश्चय यही है जो कि इस पुरुष के भीतर ज्योति है। उस इस अर्थात हृदय स्थित पुरुष का यही दर्शनोपाय है, जबकि मनुष्य इस शरीर में स्पर्श द्वारा उष्णता को जानता है तथा यही उसका श्रवण उपाय है, जबकि यह कानों को मूंदकर निनद अर्थात रथ के घोष, नदयु अर्थात बैल के डकराने और जलते हुए अग्नि के शब्द के समान श्रवण करता है। वह यह ज्योति दृष्ट और श्रुत है। इस प्रकार इसकी उपासना करे। जो उपासक ऐसा जानता है, इस प्रकार उपासना करता है, वह दर्शनीय और विश्रुत विख्यात होता है। छान्दोग्योपनिषद्, चतुर्दश खंड। जगत की एवं आत्मा की ब्रह्म रूप में उपासना। यह सारा जगत निश्चय ब्रह्म ही है। यह उसी से उत्पन्न होने वाला, उसी में लीन होने वाला और उसी में चेष्टा करने वाला है। इस प्रकार शांत, राग द्वेष रहित होकर उपासना करे, क्योंकि पुरुष निश्चय ही क्रतुमय, निश्चयात्मक है। इस लोक में पुरुष जैसे निश्चय वाला होता है, वैसा ही यहाँ से मरकर जाने पर होता है।
अतः उसे पुरुष को निश्चय करना चाहिए। वह ब्रह्म, मनोमय, प्राण शरीर, प्रकाश स्वरूप, सत्य संकल्प, आकाश शरीर, सर्वकर्मा, सर्वकाम, सर्वगंध, सर्वरस, इस संपूर्ण जगत को सब ओर से व्याप्त करने वाला वाक रहित और सब भ्रम शून्य है। हृदय कमल के भीतर यह मेरा आत्मा धान से, यव से, सरसों से, श्यामक से अथवा श्यामक तंडुल से भी सूक्ष्म है। तथा हृदय कमल के भीतर यह मेरा आत्मा पृथ्वी, अंतरिक्ष, द्युलोक अथवा इन सब लोकों की अपेक्षा भी बड़ा है, जो सर्वकर्मा, सर्वकाम, सर्वगंध, सर्वरस, इन सबको सब ओर से व्याप्त करने वाला वाक रहित और सभ्रम शून्य है। वह मेरा आत्मा हृदय कमल के मध्य में स्थित है। यही ब्रह्म है। इस शरीर से मरकर जाने में इसी को प्राप्त होऊँगा, जिसका ऐसा निश्चय है और जिसे इस विषय में कोई संदेह भी नहीं है, उसे इसी ब्रह्म भाव की ही प्राप्ति होती है, ऐसा शांडिल्य ने कहा है। छान्दोग्योपनिषद्, पंचदश खंड, विराट रूप कोश की उपासना। अंतरिक्ष जिसका उदर है, वह कोश पृथ्वी रूप मूल वाला है, वह जीर्ण नहीं होता। दिशाएँ इसके कोण हैं, आकाश ऊपर का छिद्र है। वह यह कोश वसुधान है, उसी में यह सारा विश्व स्थित है। उस कोश की पूर्व दिशा जुहू नाम वाली है, दक्षिण दिशा सहमाना नाम की है, पश्चिम दिशा रागी नाम वाली है तथा उत्तर दिशा सुभूता नाम की है। उन दिशाओं का वायु वत्स है। वह जो इस प्रकार इस वायु को दिशाओं के वत्स रूप से जानता है, पुत्र के निमित्त से रोदन नहीं करता। वह मैं इस प्रकार इस वायु को दिशाओं के वत्स रूप से जानता हूँ, अतः मैं पुत्र के कारण न रोऊं। मैं अमुक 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 के सहित अविनाशी कोश की शरण हूँ। अमुक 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 के सहित प्राण की शरण हूँ। अमुक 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 के सहित भू की शरण हूँ। अमुक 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 के सहित भुवः की शरण हूँ। अमुक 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 के सहित स्वः की शरण हूँ।
वह मैंने जो कुछ कहा कि मैं प्राण की शरण हूँ, सो यह जो कुछ संपूर्ण भूत समुदाय है प्राण ही है, उसी की मैं शरण हूँ। तथा मैंने जो कुछ कहा कि मैं भू की शरण हूँ, इससे मैंने यही कहा है कि मैं पृथ्वी की शरण हूँ, अंतरिक्ष की शरण हूँ और द्युलोक की शरण हूँ। फिर मैंने जो कहा कि मैं भुवः की शरण हूँ, इससे यह कहा गया है कि मैं अग्नि की शरण हूँ, वायु की शरण हूँ और आदित्य की शरण हूँ। तथा मैंने जो कुछ कहा कि मैं स्वः की शरण हूँ, इससे मैं ऋग्वेद की शरण हूँ, यजुर्वेद की शरण हूँ और सामवेद की शरण हूँ, यही मैंने कहा है। छान्दोग्योपनिषद् षोडश खंड। पुरुष की यज्ञ रूप में उपासना। निश्चय पुरुष ही यज्ञ है। उसके, उसकी आयु के जो 24 वर्ष हैं वे प्रातः सवन हैं। गायत्री 24 अक्षरों वाली है और प्रातः सवन गायत्री छंद से संबद्ध है। उस इस प्रातः सवन के वसुगण अनुगत हैं। प्राण ही वसु है, क्योंकि ये ही इस सबको बसाए हुए हैं। यदि इस प्रातः सवन संपन्न आयु में उसे कोई कष्ट पहुंचाए तो उसे इस प्रकार कहना चाहिए, हे प्राण रूप वसुगण, मेरे इस प्रातः सवन को मध्य दिन सवन के साथ एक रूप कर दो। यज्ञ स्वरूप में आप प्राण रूप वसुओं के मध्य में विलुप्त नष्ट न हों। तब उस कष्ट से मुक्त होकर वह निरोग हो जाता है। इसके पश्चात जो चौवालीस वर्ष हैं वे मध्य दिन सवन हैं। त्रिष्टुप छंद चौवालीस अक्षरों वाला है और मध्य दिन सवन त्रिष्टुप छंद से संबद्ध है। उस मध्य दिन सवन के रुद्रगण अनुगत हैं। प्राण ही रुद्र है, क्योंकि ये ही इस संपूर्ण प्राणी समुदाय को रुलाते हैं। यदि उस यज्ञकर्ता को इस आयु में कोई रोग आदि संतप्त करे तो उसे इस प्रकार कहना चाहिए, हे प्राण रूप रुद्रगण, मेरे इस मध्याह्न कालीन सवन को तृतीय सवन के साथ एकीभूत कर दो। यज्ञ स्वरूप में प्राण रूप रुद्रों के मध्य में कभी नष्ट न होऊं। ऐसा कहने से वह उस कष्ट से छूट जाता है और निरोग हो जाता है। इसके पश्चात जो 48 वर्ष हैं वे तृतीय सवन हैं।
जगती छंद अड़तालीस अक्षरों वाला है तथा तृतीय सवन जगती छंद से संबंध रखता है। इस सवन के आदित्य गण अनुगत हैं। प्राण ही आदित्य हैं, क्योंकि ये ही इस संपूर्ण विषय जात को ग्रहण करते हैं। उस उपासक को यदि इस आयु में कोई रोग आदि संतप्त करे तो उसे इस प्रकार कहना चाहिए। हे प्राण रूप आदित्यगण, मेरे इस तृतीय सवन को आयु के साथ एकीभूत कर दो। यज्ञ स्वरूप मैं प्राण रूप आदित्यों के मध्य में विनष्ट न हूँ। ऐसा कहने से वह उस कष्ट से मुक्त होकर निरोग हो जाता है। इस प्रसिद्ध विद्या को जानने वाले ऐतरेय महिदास ने कहा था, अरे रोग, तू मुझे क्यों कष्ट देता है, जो मैं कि इस रोग द्वारा मृत्यु को प्राप्त नहीं हो सकता? वह 116 वर्ष जीवित रहा था। जो इस प्रकार इस सवन विद्या को जानता है, वह निरोग होकर 116 वर्ष जीवित रहता है। छान्दोग्योपनिषद्, सप्तदश खंड, आत्मयज्ञ के अन्य अंग। वह पुरुष जो भोजन करने की इच्छा करता है, जो पीने की इच्छा करता है और जो प्रसन्न नहीं होता, वही इसकी दीक्षा है। फिर वह जो खाता है, जो पीता है और जो रति का अनुभव करता है, वह उपसदों की सदृश्यता को प्राप्त होता है। तथा वह जो हंसता है, जो भक्षण करता है और जो मैथुन करता है, वे सब स्तुत शस्त्र की ही समानता को प्राप्त होते हैं। तथा जो तप, दान, आर्जव अर्थात सरलता, अहिंसा और सत्य वचन है, वे ही इसकी दक्षिणा हैं। इसी से कहते हैं कि प्रसूता होगी अथवा प्रसूता हुई, वह इसका पुनर्जन्म ही है तथा मरण ही अवभृत स्नान है। घोर अंगिरस ऋषि ने देवकी पुत्र कृष्ण को यह यज्ञ दर्शन सुनाकर, जिससे कि वह अन्य विद्याओं के विषय में तृष्णाहीन हो गया था, कहा, उसे अंतकाल में इन तीन मंत्रों का जप करना चाहिए। एक, तू अक्षित अक्षय है। दो, अच्युत अविनाशी है। और तीन, अति सूक्ष्म प्राण है। इसके विषय में दो ऋचाएँ हैं। पुरातन कारण का प्रकाश देखते हैं। यह सर्वत्र व्याप्त प्रकाश जो परब्रह्म में स्थित परम तेज देदीप्यमान है, उसका है।
अज्ञान रूप अंधकार से अतीत उत्कृष्ट ज्योति को देखते हुए तथा आत्मीय उत्कृष्ट तेज को देखते हुए हम संपूर्ण देवों में प्रकाशवान सर्वोत्तम ज्योति स्वरूप सूर्य को प्राप्त हुए। छान्दोग्योपनिषद्, अष्टादश खंड। मन और आकाश की ब्रह्म रूप में उपासना। मन ब्रह्म है, इस प्रकार उपासना करें। यह आध्यात्मिक दृष्टि है तथा आकाश ब्रह्म है, यह अधिदैवत दृष्टि है। इस प्रकार अध्यात्म और अधिदैवत दोनों का उपदेश किया गया। वह यह मनः संज्ञक ब्रह्म चार पादों वाला है। वाकपाद है, प्राणपाद है, चक्षुपाद है और श्रोतपाद है। यह अध्यात्म है। अब अधिदैवत कहते हैं। अग्निपाद है, वायुपाद है, आदित्यपाद है और दिशाएँ पाद हैं। इस प्रकार अध्यात्म और अधिदैवत दोनों का उपदेश किया जाता है। वाक ही ब्रह्म का चौथा पाद है। वह अग्निरूप ज्योति से दीप्त होता है और तपता है। जो ऐसा जानता है, वह कीर्ति, यश और ब्रह्म तेज के कारण दे दीप्यमान होता है और तपता है। प्राण ही मनोमय ब्रह्म का चौथा पाद है। वह वायु रूप ज्योति से प्रकाशित होता है और तपता है। जो इस प्रकार जानता है, वह कीर्ति, यश और ब्रह्म तेज से प्रकाशित होता है और तपता है। चक्षु ही मनः संज्ञक ब्रह्म का चौथा पाद है। वह आदित्य रूप ज्योति से प्रकाशित होता है और तपता है। जो इस प्रकार जानता है, वह कीर्ति, यश और ब्रह्म तेज से प्रकाशित होता है और तपता है। श्रोत ही मनोरूप ब्रह्म का चौथा पाद है। वह दिशारूप ज्योति से प्रकाशित होता और तपता है। जो इस प्रकार जानता है, वह कीर्ति, यश और ब्रह्म तेज से प्रकाशित होता और तपता है। छान्दोग्योपनिषद्, एकोनविंश खंड। आदित्य की ब्रह्म रूप में उपासना। आदित्य ब्रह्म है, ऐसा उपदेश है, उसी की व्याख्या की जाती है। पहले यह असत ही था, वह सत कार्याभिमुख हुआ, वह अंकुरित हुआ, वह एक अंडे में परिणत हो गया। वह एक वर्ष पर्यंत उसी प्रकार पड़ा रहा, फिर वह फूटा। वे दोनों अंडे के खंड रजत और सुवर्ण रूप हो गए। उनमें जो खंड रजत हुआ वह यह पृथ्वी है, और जो सुवर्ण हुआ वह द्युलोक है।
उस अंडे का जो जरायु स्थूल गर्भ वेष्टन था, वही वे पर्वत हैं। जो उल्ब सूक्ष्म गर्भ वेष्टन था, वह मेघों के सहित कोहरा है। जो धमनियाँ थी, वे नदियाँ हैं, तथा जो वस्तिगत जल था, वह समुद्र है। फिर उससे जो उत्पन्न हुआ, वह यह आदित्य है। उसके उत्पन्न होते ही बड़े जोरों का शब्द हुआ, तथा उसी से संपूर्ण प्राणी और सारे भोग हुए हैं। इसी से उसका उदय और अस्त होने पर दीर्घ शब्दयुक्त घोष उत्पन्न होते हैं, तथा संपूर्ण प्राणी और सारे भोग भी उत्पन्न होते हैं। वह जो इस प्रकार जानने वाला होकर आदित्य की यह ब्रह्म है इस प्रकार उपासना करता है, वह आदित्य रूप ही हो जाता है, तथा उसके समीप शीघ्र ही सुंदर घोष आते हैं और उसे सुख देते हैं, सुख देते हैं।